नमस्कार दोस्तों आए इस अंक में हम लोग कुछ महत्पूर्ण करेंट अफेर्स समसमाईकी पर बात करते हैं हमने 20 महत्पूर्ण समसमाईकी के परशनों को लाया है जिनके विभिन परिक्षों में आने की पूरी संभावना है अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लिजे और वेल ऐकन को प्रेस करिए ताकि कोई नया विडियो आने पर आपको नोटिफिकेशन मिल पाए और उसका आप लाव उठा सके हैं तो पहला परशन है भारत के किश नगर को यूनेस्को की विश बिरासत सुची में जुलाई 2019 में सम्मिलित किया गया इसका सही उत्तर है विकल्बी जैपूर सिटी यूनेस्को की एक बैठक अजरवैजान के बाकू में संपन हुई जिसमें यह निरने लिया गया कि जैपूर सिटी को सम्मिलित किया जाए इस तरह का पहला सहर आहमदावाद है जिसे 2017 में सामिल किया गया था भारत के दो अन्न सहर एक है औरच्छा जो मत परदेश में है वा कैलास मांसरोवर उत्तर परदेश में है इनको भी सामिल होने पर फैसला होना है अभी इस पर फैसला नहीं हुआ है इस तरह कुल भारती अस्थल है 38 जो अभी तक 20 विरास्त सुची में सामिल हो चुके है दूसरा है उत्तर परदेश के नए राजपाल कौन है तो इसका सही उत्तर है विकल्प ए आनंदी वेन पटेल यह फागू चोधरी बिहार के नए राजपाल है लालजी टंडन मत परदेश के नए राजपाल है रमेस बैस तिरपुरा के नए राजपाल है और पस्सिम बंगाल के नए राजपाल बनाए गए हैं जगदीप धनखर नागालेन के नए राजपाल हैं आरेन रवी तीसरा है तीन तलाग विधेक को राष्टपदी का अनमोदन किस्तिती को प्राप्त हुआ तो से उत्तर है विकल्बडी 31 जुलाई 31 जुलाई को तीन तलाग विधेक पर राष्टपदी ने अस्ताक्षर किया इसके वादिया कानून बन गया चोता है बागों की संख्या के मामले में दूसरा राज है से उत्तर है विकल्बी करनाटक पहला अस्तान है मत्परदेश का हाली में एक रिपोर्ट जारी किया गया जिसमें बताया गया है कि 2014 से 2018 के बीच देश में बागों की संख्या में 33 परतिसत की बढ़ोती हुई है जो एक अच्छी ख़बर है पाचमा है भारत के किस महिला धावक ने जुलाई 2019 में बिभिन परतियोगताओं में कुल पाँच गोल्ड मेडल या स्वर्ण पदक जीता है इसका सही उत्तर है विकल्बी हीमा दास 200 मीटर वा 400 मीटर की बिभिन परतियोगता जो पोलेंड और चेक गनराज में संपन हुआ इसमें जुलाई मा में कुल पाँच पदक हीमा दास ने जीता है हीमा दास को धिंग एक्सप्रेस के नाम से जाना जाता है ये असम की रहने वाली है हाली में एक दूती चंदर के नाम से भी रिकॉर्ड बना कि किसी अंतराष्टी एथलेटिक मीट में 100 मीटर दोल में स्वन पदक जितने वाली भारत की पहली धाविका है ये पुथू गुपता है ये भारत के 64 नए ग्रांड मास्टर है और आसा लता देवी है जिसे की बर्स 2018 में सर्षेस महिला फुटवारर घोशित किया गिया छटा है 6 जुलाई 2019 को जारी ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2019 में भारत की कौन सी रेंग है इसका सही उतर है विकल्पसी बावनवा बावनवा रेंग भारत को प्राप्त हुआ है इसमें सर्वोच अस्थान स्विटिजर लेंड को प्राप्त हुआ है और इस रिपोर्ट का थीम था Creative Health Lives the Future of Medical Innovation और इस इंडेक्स का आंकलन अमेरिका की करनल इनवर्सिटी फ्रांस स्थित इंटरनेशनल बिजनेस स्कूल वह युन्यों की बिशेश्ट संस्था सन्युक्तरासं की बिशेश्ट संस्था वर्ल इंटेलेक्चल प्रोपर्टी औरिन प्रधान मंत्री कौन है तो सेउत्तर विकल्प बिशेश्ट जॉन्सन हाली में बिटेन के जो पूर्पर्धान मंत्री थी बोरिस जॉन्सन के पहले थेरेशा थेरेशा ने यूरोपिय संग से संबंद बिच्छेट के मामले में बिवाद होने के करण अपने पत से दिफा दे दिया था जिसके बाद बोरिस जॉन्सन वहां के नए प्रधान मंत्री नियुक्त किये गया है यह भी कंजरेटिव पाटी के है आठवा है किन दो देसों के बीच पहली बार माल परिवनेतु अंतरदेशिय जलमार का उपयोग किया गया इसका से उत्तर है विकल् बंगलादेश पहले अंतरदेशिय जलमार का परियोग घरिलू बेपार के लिए किया जाता था लेकिन हाली में राष्टिय जलमार्ग संख्यां दो जो ब्रंपूत्र नदी फहर है इनका परियोग करते हुए भूटान वा बंगलादेश के बीच बेपार किया गया 29 अंतराष्टिय संस्था के अध्याक्ष ने हाली में अपने पत से इस्तिफा दे दिया है तो इसका सही उत्तर है विकल्फसी IMF यानि International Monetary Fund इसका हिंदी होगा अंतराष्टिय मुद्रा कोश इसके अध्याक्ष थी क्रिष्टीन लोगार्ड इसने European Bank के अध्याक्ष बनने के करण IMF के अध्याक्ष से इस्तिफा दे दिया है दसमा है फर्चून 500 कंपणी की सुची में भारत के किस कंपणी को सर्वोच अस्थान पराप्थ हुआ है इसका सही उत्तर है विकल्फ A. Reliance और 20 में सर्वोच अस्थान मिला था वाल मार्ट को जो अमेरिका की कंपणी है और ये रीटेल छेत्र की कंपणी है और भारत की कूल साथ कंपणीों को 500 कंपणीों में अस्थान पराप्थ हुआ जिन में सर्वोच अस्थान Reliance Industries को पराप्थ हुआ है एकर वा है विस खात पुरुषकार 2019 है तू किसे चुना गिया है इसका सही उत्तर है विकल्बी सैमन गुरूट को सैमन गुरूट नीदरलेंड के क्रिशी वज्यानिक है और इन्हे सबजी उत्पादन इन्हे सबजी उत्पादन में बढ़ोतरी लाने के करण ये विस खात 2019 दिया गया है वारमा है ओलम्पिक खिलों में स्वर्ण पदक विजयताओं को भारत सरकार दोरा कितनी नगदरासी पुरुषकार में दी जाती है इसका सही उत्तर है विकल्ब डी 75 लाग और रजट पदक विजयताओं को पुरुषकार के रूप में ये दिया जाता है 50 लाग कांस विजयताओं को दिया जाता है कांस पदक विजयताओं को 30 लाग ये भारत सरकार नगद के रूप में देती है तेरवा है आरवी आई रिजयर वैंक ओफ इंडिया के डिप्टी गवर्नर जर्नल जिनोंने जुलाई मा में अपने पत से त्याक पत्र दे दिया तिसे उत्तर है विकलप सी वीरल अचारी आरवी आई की स्वैत्ता को लेकर भारत सरकार या केंथ सरकार से इनके मतवेद हो गए थे जिनके करण इनोंने इस्तिफा दे दिया ये तीन अन एसन विस्वना पीवी कानून गो महस जैन ये तीनों बरतमान में डिप्टी गवर्नर जर्नल है 14 है किस फुटवालर को वर्स 2019 में सरसेस्ट भारतिय फुटवालर चुना गिया इसका सहय उत्तर है विकलप A. सुनिल चेतरी बरतमान में भारतिय फुटवाल्र टिम के कपतान भी है पंऍरमा है BSNL के नए चेर्मेन कौन है सहय उत्तर है विकलप A. परभीन कुमार पुरवार BSNL यानि भारत संचार निगरन लिमिटेड के नए चेर्मेन है ये सारदा कुमार है, राष्टी आवास बेंग के नए प्रमंद नि दे सक, अजे कुमार भल्ला है, देश के नए गिर्य सचिब, राजिव कुमार है, देश के नए वित्च सचिब शोलवा है वर्ष 2019 में किस तिथी को अर्थ ओभर सुट डे मनाया गया इसका सही उत्तर है, विकल्प डी, 29 जुलाई को, अर्थ ओभर सुट डे होता है, कि बर्ष 2019 में कान्मान किया गया था कि कितने संसाधन खर्च होंगे लेकिन 29 जुलाई को ही देश में 29 जुलाई को ही जितने संसाधन कानमान किया गिया था वो 29 जुलाई को ही समाप्त हो गिया तो इसलिए एक कानमान के अधार पर 29 जुलाई को अर्थ ओवर सुट डे मनाय गिया उनिस्व सातासी में इस डे की कलपना अर्थ सास्त्री एंड्रियू सिम्स ने की थी शत्र है कोपा अमेरिका कब 2019 किस देश ने जीता इसका सही उत्तर है विकलफ सी ब्राजिल ने ब्राजिल ने जीता है ब्राजिल ने पेरु को तीन एक से हरा कर ये कोपा अमेरिका कब 2019 जीता है और ये कब फुटबॉल से सम्बंदित है अठार माय विम लंडन 2019 का महिला एकल विजेता कौन है तो सही उत्तर है विकलफ डी सीमोना हलेप सीमोना हलेप जो रुमानिया की है इन्होंने महिला एकल के फैनल में सेरना विलियंस को हराया पुरु सेकल का विजेता था आपका नोवांग जुंकविच जो सर्विया के है नुवांग जोंकविच ने अहरा है रोजर फेडरर को जो sup Apparently के हैं पुरू सेकल के फाइनल में एक रिकॉर्ड ऊना कि बीम लेंडन के इतिहास में सबसे लंबा फाइनल चला सबसे लंबा पुरू सेकल का फाइनल बीम लेंडन में अभी तक के इतिहास में चला था उनिश्मा है तीसमें गिर्स्म कालियन विस्वे द्याले खेल का आयोजन जुलाई 2019 में किस देश में हुआ इसका सही उत्तर विकल्प ए इतली इतली के सहर नापोली नापोली में इसका आयोजन किया गया और इसमें सर्बोच अस्थान जपान को प्राफ्थ हुआ और इसका सुभांकर था पार्टी नोप को सुभांकर बनाया गया था और 31 में विस्वे द्याले गिर्स्म कालियन खेल चीन में संपन होंगे 2021 में चीन का एक सहर है चेंगडू में संपन होंगे बिस्माय भारत के किस पुर्ख क्रिकेट खेलाडी को जुलाई 2019 में ICC के हाल आफ फैम में सम्मिलित किया गया तो सही उत्तर है विकल्फसी सचिन तेंदूलकर सचिन तेंदूलकर हाल आफ फैम में समिल होने वाले ये छटे खेलाडी हैं और पांच अन खेलाडी अभी तक थे ये थे विशन सिंगवैदी, सुनिल गवाशकर, कपिल देव, अनिल कुमले, राहुल, द्रविल ये था 20 मात्पुन समसमाई करंट एफैर्स के प्रस्ट, अगर आपको ये अच्छा लगा था हमारी इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, दोस्तों मित्रों के बीच सेर करिए, तथा कॉमेंट करिए